अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला का करम है, हम भी ठीक है। तो जी ये देखें, आज सुबह जब गाड़ी निकालने लगे न, पहले तो नमाज़ पढ़ने के लिए जब निकले हैं तो उन्हें पता चला कि बाहर ना बजरी उतरवाई हुई है, जिसकी वजह से ना सारी सड़क ब्लॉक हो गई थी और गुज़रने का, बाइक गुज़रने का भी रास्ता नहीं था। तो नमाज़ के बाद कुरान पाक वगैरह पढ़ने के बाद फ्री होके फिर गए थे। बच्चों को भी उठा दिया था। वो अरहम ब्लैक सूट में, वाइट सूट में इब्राहिम है। तो जितने भी इधर मतलब जो नमाजी बाद में रह गए थे वो भी साथ ही हैं। सबने मिल के ना तो फिर ये गाड़ी को धक्का लगाया निकालने के लिए वहाँ से। लेकिन ना एक साइड पे जंगला था, वो डीप शेप में उन्होंने बनाया हुआ है, तो साथ ही बजरी का ढेर था। तो काफ़ी जदोजहद करने के बाद तकरीबन कोई डेढ़ पौना घंटा लग गया था इनको वहाँ से गाड़ी निकालते निकालते। बड़ी कोशिश की इन्होंने, तो फिर ये है कि कामयाब हो गए ये सारे गाड़ी निकालने में। सबने बहुत कोशिश की थी। और जो रात को मैंने एलोवेरा के लीफ काटे थे, उसकी मैंने ना रात को बना ली थी जेल। वो मैं आपको बताती हूँ कि मैंने किस तरह से ना उसकी जेल बना के रखी थी। ये दोनों किनारों से मैंने लीफ को काट लिया था इस तरह से, और इसका जो पल्प था वो मैंने निकाल लिया था, अलहदा कर लिया था, क्योंकि ये बालों को लगाएं और वैसे भी फेस पे भी लगाएं, इसको फ्रीज़ करके आप क्यूब्स में रख लें। तो जब आप कोई मेकअप करना हो या वैसे भी आपने मुँह हाथ धोया हो कुछ लगाने के बाद, तो आप इसको जब लगा लेते हैं ना, आपकी स्किन बड़ी फ्रेश फ्रेश हो जाती है और काफ़ी स्मूथ सी हो जाती है। बालों में भी लगाने से बाल बड़े नरम और बड़े शाइन शाइनिंग वाले हो जाते हैं। तो बच्चे इस तरह से ना यूज़ करते हैं। उनको मैं अक्सर ये ना जेल इसी तरह से बना के ना रख देती हूँ। मैंने सोचा ये ज़ाया होने से पहले मैं इनको ना कर लूँ, इनकी जेल सारी निकाल लूँ। तो मैंने इनकी ना सारी जो पल्प था वो निकाल लिया था। उसको मैं ब्लेंड करके तो मैं फिर उसके क्यूब्स बना लूँगी, या फिर बालों में, बच्चों के ना बालों में बड़ी खुश्की आई हुई है, तो उसकी वजह से ना हर टाइम ऐसे होता है जैसे ख़ारिश कर रहे हैं, ख़ारिश कर रहे हैं। तो फिर सारा वो मैंने पल्प इसका निकाल लिया था। तबीयत मेरी काफ़ी ख़राब थी, लेकिन ना इसको बनाना भी ज़रूरी था। मुझे ना फ्लू और साथ ना टेम्परेचर हुआ हुआ था। रात को मेरा दिल कर रहा था बस मैं लेट जाऊँ, मेडिसिन खाऊँ और लेट जाऊँ, लेकिन ना एमन बिज़ी थी, इसलिए फिर मैंने ना इसे खुद ही सारा काम निकाल कर लिया था। एंड पे ये मैंने इस तरह से हाथों पे मल ली थी। इसका सारा जो पल्प था ना, जो लीफ था, वो ज़ाया करने को दिल नहीं कर रहा था, क्योंकि अभी भी उसमें ना ऐसे लग रहा था जैसे जेल है। तो फिर मैंने सारा इसी तरह से ना उनको कर लिया था।
इसको फिर मैंने डाला था ब्लेंडर में। ब्लेंडर में डालने के बाद इनको मैंने कर लिया था ग्राइंड। पानी पानी भी नहीं इसमें कुछ कुछ नहीं डाला था, बस पल्प डाला था। और वो एक अच्छी तरह से ब्लेंड होने के बाद ना लिक्विड शेप लिक्विड वो बन गया था। उसको पुनने वगैरह की करने की या छानने की ज़रूरत नहीं थी। पहले इसे मैंने हाथों से इस तरह से ना इसके पीसेस छोटे छोटे पीस कर लिए थे ताकि ये ना ब्लेंड अच्छी तरह से हो जाए। सारे पीस मैंने ना इसी तरह से ना छोटे कर लिए थे। फिर मैंने इनको ब्लेंड कर लिया था। इस तरह से ना छोटा छोटा हम इनको कर लेंगे। फिर अब मैं इसकी जब इसको बालों पे यूज़ करूँगी ना, जो मैं इसमें ऐड करूँगी, फिर मैं वो आपके साथ ना नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी कि मैंने जब बालों में इसको लगाया था तो इसको, इसके अंदर मैंने और क्या ऐड किया था। सर्दियों में ज़्यादातर बालों में ऐसी चीज़ें लगाई जाएँ तो बाल बड़े अच्छे हो जाते हैं। बड़ा मज़ा आ रहा था, जेल बड़ी नरम नरम सी जेल थी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगा करे तो लाइक किया करें, शेयर किया करें और सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकन का बटन उसे ज़रूर प्रेस किया करें। अब हम इसे कर लेंगे ब्लेंड। ब्लेंड करने के बाद इसे मैं एक प्याली में निकाल के फ्रीज़ कर दूँगी, क्योंकि अभी इसे मैंने यूज़ नहीं करना, एक दो दिन बाद इसे यूज़ करूँगी। और जो मैं इसमें जो भी ऐड साथ करूँगी वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो एंड व्लॉग में।